नमस्कार दोस्तों आपका दब्बुक्स क्लब में स्वागत है मित्रो आज हमने सम्विधान की उद्देशी का विसेस्ताएं और नागरिता से सम्मंधित जो है ये पांच ववा वीडियो है इसका पैस के पहले मैंने चार वीडियो बना दिये हैं जो भारती सम्विधान की प्लेलिस्ट में है मित्रो अगर आप तयारी कर रहे हैं तो सबसे पहले महत्पूर चीज ये समझ लीजिए यादि आप छोटे पैकेज जो एक रूप में तयारी करेंगे जैसे 20 कोशन का टार्गेट पढ़डे आप बना लेते हैं तो उससे क्या है आपका सलेबस भी खतम होगा आपको पता भी नहीं चलेगा और जब आप एक्जाम देंगे तो बहुत अच्छा लगेगा और आप एक्जाम कौलिफाई कर लेंगे लेकिन अगर आप सोचें कि एक्जाम आएगा तब हम पढ़ाई करेंगे या जब एक्जाम सुरू होगा तो ऐसे नहीं चलता है इसलिए मैंने जो वीडियो बनाता हूँ 20 कोशन का बनाता हूँ कि आप 20-20 कोशन पढ़ड़े एक वीडियो अगर देखेंगे तो आपकी एक्जाम के लिए बहुत लाबदायक होगा चले शुरुआत करते हैं शिक्किम भारत का एक सहराज बनाया गया था तीसवे संसोधन के अंतरगत, बतिसवे संसोधन के अंतरगत, पैंतिसवे संसोधन के अंतरगत, बैालिसवे संसोधन के अंतरगत तो बता दे पैंतिसवे संसोधन के अंतरगत सिक्किम भारत का एक सहराज बनाया गया था 34, 35, 36, 30, तो बता दी 35 संसोधन के अंदर सहराज था, 36 संविधान संसोधन के द्वारा पूर्ण राजी की रूप में समलिक किया गया, लोक सभा में संगी छेत्रों के लिए कितनी सीटे आरच्छित रखी गई, 30, 27, 25, 20, तो बता दें 20 रखी गई, कितनी 20, Next Question देख लेते हैं, जो देशी कर्ण द्वारा भारत के नागरिक है, कभी भी अपनी नागरिकता से वंचित नहीं किया जा सकता, उपरुप तकत्रों में कौन सा सही है, पहला, दूसरा और तीसरा, पहला, तीसरा केवल, तीसरा केवल पहला, तो बता दें के केवल पहला, जो है हमारा, नागर असोम मड़िपूर आंदर प्रदेश सिक्के में जोरम और आंचल प्रदेश तथा गोवा की प्रदेशिक मांगों को देखते हुए भारत के समिधान में अंचे 371 ए से लेकर 371 आयं अंतर्विष्ट किये गए नेक्स कोशन देख लेते हैं किस देश में दोहरी नागरिक्ता का सिध्धान सिउकार किया गया भारत कनाड़ा आस्टेलिया सयुक्त राज अमेरिका तो सयुक्त राज अमेरिका में जो है दोहरी नागरिक्ता का सिध्धान सिउकार किया गया भारती नागरिक्ता नहीं प्रा की जा सकती भारती सम्मिधान निम्न में से कौन सी नागरिक्ता प्रेदान करता है दोरी नागरिक्ता एकल नागरिक्ता दोनों प्रोक्ट में से कोई नहीं तो एकल नागरिक्ता प्रेदान करता है भारती सम्मिधान next question देख लेते हैं किसी बेक्ति की भारती नागरिता नीलंबित की जा सकती है यदि कोई बेक्ति सोच्छा से दूसरे देश की नागरिता गरहन कर लेता है यदि भार नागरिक्ता के दायुत्यों से परचित नहीं है यदि भारत सरकार को यह विश्वास हो जाए कि नागरिता च्छल पूरा प्राप्त की गई है यदि वा किसी विदेशी राष्ट के युद्ध के दोरान वह सत्रु की सहता पहुंचाने की गद्विदियों में लिप्त हो तो इसमें आपसा नंबर चार सही है यदि कोई वेक्ति सोच्छा से दूसरे देश के नागरिता गणा करता है तब उसकी नागरिता जो है निलंबित हो जाती है तो बता दे कि ब्रिटेन से पेरित है किसे ब्रिटेन से निम्न में से किस इस्थित में किसी भारती विक्ति की भारती नागरिता समाप्त हो सकती है त्यागने पर परिवाशन पर वन्चित किये जाने पर उप्रोक्त सभी तो उप्रोक्त सभी में है भारत में निम्न लिखित राजियों के बनाने के सही कालनुक्रम की पहचान नीचे दिये गूर से कीजे आंदर प्रदेश, हिमानचल प्रदेश, हरियाडा, सिक्किम तो इसमें आपसा नंबर जो है सिकंड सही है सबसे पहले आंदर प्रदेश, फिर हरियाडा, फिर उसके बाद हिमांचल प्रदेश, फिर उसके बाद सिक्केम नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं भारत के सम्विधान के उद्देशों में से एक के रूप में आर्थिक नियाक काकिस में उपबंध किया गया उद्देशिका और मूल अधिकार, उद्देशिका और राज के नीत नियाक किया गया नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं भारत के संदर्ब में संसदी सासन पडाली निम्लखित में से कौन सा सिध्धान संस्थागरत रूप से निहित है मंत्रि मंडल के सदस संसद के सदस होते हैं जब तक मंत्रियों को संसद का विश्वास प्राप्त रहता है तब तक वे अपने पद पर बने रहते हैं राजिक का अध्यच ही मंत्रि मंडल का अध्यच होता है नीचे दिये गए कूट का प्रयोकर सही उत्तर चुनिये तो इसमें जो है सबसे महत्पूर ये चीज ध्यान रखना है तो इसमें हमारा आपसन नंबर पहला और दूसरा सही है और तीसरा गलत है क्यों? क्योंकि मंत्री मंडल के जो सदस्त हैं वो संसत के सदस्ते हैं पहला ये सही है और जब तक मंत्रियों को संसत का विश्वास प्राप्तर है तब ही तक वो पत्पर इस प्रकार हमारा आपसन नंबर एक सही है प्रथम बदूती है नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं निम्न लिखित में से कौन सा सही है? अध्या चात्मक सासन पडाली की विशेष्ता है कारिकारणी का प्रमुख राष्टपती होता है सही है राष्टपती अपने मंत्रिपरसत का चैन स्वयम करता ये भी सही है राष्टपती ब्यवस्थापिका को भंग नहीं कर सकता है उपर वड़नी सभी तत्य सही है तो इसमें आपसन नमबर चोथा सही है कारिकारणी का प्रमुक होता है राश्ट पति इपने मन्तिपरसत के चैन करता है राश्ट पति बेवस्तापका को भंग नहीं कर सकता है उप चारों आपसन सही नेक्स कोशन देख लेते हैं निमनलखित कत्नों पर विचार कीजिए समिधानिक सरकार वा है जो राज की सत्ता के हित में विक्ति की सोतंता पर प्रभावकारी प्रित्पंद लगाती है जो विक्ति की सोतंता के हित में राज की सत्ता पर प्रभावकारी प्रित्पंद लगाती है उग्त कत्नों में से कौन सही है केवल प्रथम, केवल दूतिय, केवल पहला और दूसरा तो इसमें दूसरा option सही है कोई भी सरकार जो राज में है राज के हित में सत्ता पर प्रभावकारी पेद्विंद लागाती है ना कि विक्त की सुतलिता पर next question देख लेते हैं, निम्लिकित में से कौन, एक नए राजी के निर्माड के लिए सम्विधानिक उपबंद नहीं है किसी राजी का छेतर बढ़ा कर, किसी राजी का छेतर घटा कर, किसी राजी का नाम परिवर्तन कर, एक राज संग, राज सामिल कर सकेगा ये गलत है चौता अप्सन ये सम्विधानियों को पबंद नहीं है नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं निम्लिकित ओतरण में हम भारत के लोग भारत को एक संपून प्रभुत्त संपन समाजवादी पंत निरपेच लोग तंतरात्मक राज बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को समाजिक आर्थिक और राजनेतिक निया विचार अभिब्यक्त विश्वास धर्म और उपासना की सोतंतता अप्रतिष्ठा और औसर की समता राप्त कराने के लिए उन सब में बेक्त की गरिमा और राष्ट की एकता और खंडता सुनशित कराने वाली बंधुत्ता बढ़ाने के लिए दढ़ संकल्प होकर अपनी इस सम्विधान सभा में आज को द्वारा इस सम्विधान को अंगिकरत अधिनिमेत और आत्म त्रप्त करते हैं 26 जनवरी 1950 26 नमबर 1950 26 जनवरी 1949 उपरोग तुमें से कोई नहीं तो 26 नमबर 1949 को अंगिकरत किया गया था नेक्स कोशन देख लेते हैं भारती सम्विधान की प्यस्तावना में भारत को किस रूप में घोसित किया गया एक सर्भौमिक प्रजातांती गरतंत एक सर्भौमिक समाजवादी धर्मनेरपेच प्रजातांती गरतंत इन में से कोई नहीं तो इसमें आपसा नमबर तीसरा सही है एक सर्भौम समाजवादी धर्मनेरपेच प्रजातांती गरतंत नेमलिखित कतनों में से कौन सा एक गलत है गोवा को 1987 में पूर राजी का दर्जा प्राप्त हुआ दीव खंभात की खाड़ी में एक टापू है दमन और दीव को भारती सम्मिधान को 56 वे संसूदन द्वारा गोवा से अलग किया गया दादरा और नगर हवेली 1954 तक फ्रांसीसी उपनवेशक सासन के अंतरगत थे इसमें चौथा आपसन जो है मारा गलत है नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं कावेरी जल बिवाद के अंतरगत राज्य हैं करनाटक महाराष्ट गोवा आंदरपदेश करनाटक तमिलनाडू महाराष्ट केरल करनाटक तमिलनाडू केरल आंदरपदेश करनाटक तमिलनाडू पांडेचेरी केरल तो इसमें चौथा आपसन करनाटक फिर तमिलनाडू पांडेचेरी केवल जो है कावेरी नदी जल बिवाद के अंतरगत राज्य हैं भारत में संगी ब्यवस्था से सम्मंधित निम्न कत्रों में से कौन सा सही है समिधान सासन की मूल सरचना के लिए एक संगी ब्यवस्था की प्रस्तावना करता है एक आत्मक जुकाओ का उसमें ससक्त मिश्ण है दोनों संग तथा राज विधाय का प्रभुता संपन है विधा की वित्ती तता न्याइक सक्तियों संग तता उसकी इकायों के मद्ध विभाजित कर दी गई हैं नीचे दिये गए कुटों में सही उत्तर का चैन कीजिए केवल पहला पहला वा दूसरा पहला दूसरा तता तीसरा सभी चार होते इसमें आपसर नंबर सेकंड सही है पहला सामि की बेवस्था की गई है पस्तावना की और दूसरा एक आत्मक जुकाओ को उसमें ससक्त मिश्ण किये गए हैं मित्रों ये वीडियो कैसा लगा है जैदे वीडियो आपके लिए उप्योंगी सिद्ध हो तो कमेंट बॉक्स पर जरूर लिखिएगा और वीडियो को लाइक कर सब्सक्राइब ने करें तो सब्सक्राइब करें बहुत बहुत धन्यवाद